वित्त आयोग भारत के संविधान में अनुच्छेद 280 के अंतर्गत अर्ध न्यायिक निकाय के रूप में वित्त आयोग की व्यवस्था की गई है। तो भारत के संविधान में अनुच्छेद 280 के अंतर्गत अर्ध न्यायिक निकाय, अर्ध न्यायिक निकाय के रूप में वित्त आयोग की व्यवस्था की गई है। इसका गठन राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है और राष्ट्रपति से हर पाँचवें वर्ष में करता है या आवश्यकता अनुसार उससे पहले भी वित्त आयोग का गठन किया जा सकता है राष्ट्रपति के द्वारा। इसकी संरचना कैसी कैसी है? तो वित्त आयोग में एक अध्यक्ष होता है और चार अन्य सदस्य होते हैं जिनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। उनका कार्यकाल राष्ट्रपति के आदेश, जो उनका कार्यकाल होता है वो भी राष्ट्रपति के आदेश के तहत तय होता है। उनकी पुनर्नियुक्ति भी हो सकती है। ध्यान रहे कि वित्त आयोग के सदस्यों की पुनर्नियुक्ति भी हो सकती है और संघ लोक सेवा आयोग, राज्य लोक सेवा आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं या जो सदस्य होते हैं उनकी पुनर्नियुक्ति नहीं हो सकती है। लेकिन राज्य लोक सेवा आयोग जैसे जो है उनके जो सदस्य हैं तो उनकी नियुक्ति संघ लोक सेवा आयोग में हो सकती है। लेकिन यूपीएससी या स्टेट की जो आयोग है उसकी नियुक्ति किसी भारत सरकार या राज्य सरकार की किसी नियोजन में या नौकरी में नहीं हो सकती है। तो ये व्यवस्था है उसके लिए। लेकिन वित्त आयोग में क्या है कि उनकी पुनर्नियुक्ति फिर से उसी संस्थान में की जा सकती है। संविधान ने संसद को इन सदस्यों की योग्यता और चयन विधि का निर्धारण करने का अधिकार दिया है। तो संसद जो है, संसद वो वित्त आयोग के सदस्यों की योग्यता और उनका चयन कैसे हो इसकी विधि का निर्धारण करने का अधिकार दिया है। इसी के तहत संसद ने आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की विशेष योग्यताओं का निर्धारण किया है। अध्यक्ष सार्वजनिक मामलों का अनुभवी होना चाहिए। इसमें लिखा हुआ है कि अध्यक्ष जो है वो सार्वजनिक मामलों का अनुभवी होना चाहिए। वित्त आयोग का जो अध्यक्ष होगा वो सार्वजनिक मामलों का अनुभवी होना चाहिए और अन्य चार सदस्यों को निम्नलिखित में से चुना जाना चाहिए। यानी उसमें जो होते हैं चार अन्य सदस्य होते हैं, जो संरचना है वित्त आयोग का उसमें एक अध्यक्ष होता है और चार अन्य सदस्य होते हैं। इसका उल्लेख है आर्टिकल 280 में। ये अर्ध न्यायिक निकाय है और इसका गठन हर पाँचवें वर्ष या आवश्यकता अनुसार उसके पहले किया जा सकता है। वित्त आयोग के अध्यक्ष और चार अन्य सदस्य होते हैं। उनका कार्यकाल राष्ट्रपति के आदेश के तहत होता है, यानी कि निश्चित नहीं है, राष्ट्रपति उनके कार्यकाल को घटा बढ़ा सकता है और इनकी पुनर्नियुक्ति भी की जा सकती है और संसद जो है उनकी योग्यता और चयन की विधि का निर्धारण कर सकता है। अध्यक्ष का योग्यता क्या है कि वह सार्वजनिक मामलों का अनुभवी होना चाहिए और अन्य चार सदस्यों को निम्नलिखित में से चुना जाना चाहिए। वो जो चारों सदस्य हैं उनको निम्नलिखित में से चुना जाना चाहिए। पहला, किसी उच्च न्यायालय का न्यायाधीश या इस पद के लिए योग्य व्यक्ति, तो वो चुना जा सकता है। वित्त आयोग के चार सदस्यों में से एक सदस्य ऐसा होना चाहिए। तो चारों के लिए अलग अलग क्षेत्र इसमें बताए गए हैं। दूसरा व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति जिसे भारत के लेखा एवं वित्त मामलों का विशेष ज्ञान हो, उसको चुना जाना चाहिए। तीसरा, ऐसा व्यक्ति जिसे प्रशासन और वित्तीय मामलों का व्यापक अनुभव हो। पांच चौथा, ऐसा व्यक्ति जो अर्थशास्त्र का विशेष ज्ञाता हो, अर्थशास्त्र का विशेष ज्ञाता होना चाहिए उसके लिए, तब जाकर के उसको चुना जा सकता है। अब इसका तो फिर से रिवाइज करें कि इसमें एक अध्यक्ष होता है, चार अन्य सदस्य होते हैं। चार अन्य सदस्यों में से एक होना चाहिए उच्च न्यायालय का कोई न्यायाधीश, दूसरा लेखा एवं वित्त मामलों का अनुभवी होना चाहिए, तीसरा प्रशासन और वित्तीय मामलों का व्यापक अनुभव होना चाहिए, चौथा ऐसा व्यक्ति जो अर्थशास्त्र का विशेष ज्ञान रखता हो। तो पहला उच्च न्यायालय, दूसरा लेखा वित्त मामले का अनुभव, प्रशासन और वित्तीय मामलों का अनुभव और अर्थशास्त्र का विशेष ज्ञान, विशेष ज्ञाता होना चाहिए। अब वित्त आयोग के कार्य क्या हैं, वित्त आयोग के कार्य क्या क्या हैं, इसको हम देखते हैं यहाँ पर। आ, और हम जूम कर लेते हैं इसको अच्छे से देखें ताकि वित्त आयोग के कार्य क्या क्या हैं। तो वित्त आयोग भारत के राष्ट्रपति को निम्नांकित मामलों पर सिफारिशें करता है। तो वित्त आयोग सिफारिशें करता है किसको? राष्ट्रपति को सिफारिश करता है किन किन मामलों पर? तो पहला, संघ और राज्यों के बीच करों के शुद्ध आगामों का वितरण और राज्यों के बीच ऐसे आगामों का आवंटन। यानी दो तरीके से कि संघ को कितना आ, कर जैसे मिला, टैक्स जितना कलेक्ट हुआ है उसमें से कितना amount of tax should be gone to, should be given to संघ या केंद्र, और कितना हिस्सा राज्य को दिया जाना चाहिए। फिर राज्य तो 28 है, तो अलग-अलग राज्यों के बीच कितना कितना पैसा दिया जाना चाहिए, तो इन सब का यानी कि वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन इसको हम कहते हैं।
वो करने का अधिकार है, उसकी सिफारिश करने का अधिकार है वित्त आयोग को। तो संघ और राज्यों के बीच, संघ और राज्यों के बीच करों के शुद्ध आगामों का वितरण और राज्यों के बीच ऐसे आगामों का आवंटन कैसे हो, तो इसकी सिफारिश करता है। दूसरा, भारत की संचित निधि में से, यानी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में से राज्यों के राजस्व में सहायता अनुदान को शासित करने वाले सिद्धांत। तो भारत की संचित निधि में से राज्यों के राजस्व में सहायता अनुदान को शासित करने वाले सिद्धांत कि कितना हम आ, भारत की संचित निधि से कितना हम राज्यों को अनुदान सहायता कर सकते हैं, इसका सिद्धांत बताना। तीसरा, राज्य वित्त आयोग द्वारा की गई सिफारिशों के आधार पर राज्य में नगर पालिकाओं और पंचायतों के संसाधनों की आपूर्ति के लिए राज्य की संचित निधि के संवर्धन के लिए आवश्यक उपाय करना। फिर चौथा, राष्ट्रपति द्वारा आयोग को सुदृढ़ वित्त, राष्ट्रपति द्वारा आयोग को सुदृढ़ वित्त के हित में निर्दिष्ट कोई अन्य विषय, यानी राष्ट्रपति अगर कोई अन्य विषय सुझाए तो उसमें भी काम करेगा वित्त आयोग। फिर 1960 तक, कब तक? 1960 तक आयोग यानी कि वित्त आयोग, जिसका आर्टिकल 280 के तहत गठन होता है, जो कि अर्धन्यायिक संस्था है, इसमें एक अध्यक्ष चार अन्य सदस्य होते हैं और इनके जो योग्यता है, चयन की जो विधि है वो संसद निर्धारित करती है। अध्यक्ष सार्वजनिक मामलों का अनुभवी होना चाहिए। जो चार सदस्य होते हैं वो कहाँ कहाँ से होने चाहिए? तो पहला उच्च न्यायालय का कोई न्यायाधीश हो या उसके लिए योग्य व्यक्ति हो, दूसरा लेखा वित्त मामलों का जानकार हो, तीसरा प्रशासन और वित्तीय मामलों का जानकार हो, चौथा अर्थशास्त्र का ज्ञाता हो। तो वही वाला वित्त आयोग। तो 1960 तक वित्त आयोग असम, बिहार, ओडिशा, पश्चिम बंगाल को प्रत्येक वर्ष जूट और जूट उत्पादों के निर्यात शुल्क में निवल प्राप्तियों के एवज में दी जाने वाली सहायता राशि के बारे में भी सुझाव देता था। संविधान के अनुसार यह सहायता राशि 10 वर्ष की अस्थायी अवधि तक दी जाती है। तो ये आयोग अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपता है, जो इसे संसद के दोनों सदनों में रखता है।
रिपोर्ट के साथ उसका आकलन संबंधी ज्ञापन एवं इस संबंध में उठाए जा सकने वाले कदमों के बारे में विवरण भी रखा जाता है। अब वित्त आयोग की सलाहकारी भूमिका क्या है? सलाहकारी भूमिका वित्त आयोग का क्या है? यह स्पष्ट करना आवश्यक होगा कि वित्त आयोग की सिफारिशों की प्रकृति सलाहकारी होती है और इनको मानने के लिए सरकार बाध्य नहीं होती। यह केंद्र सरकार पर निर्भर करता है कि वह राज्य सरकारों को दी जाने वाली सहायता के संबंध में आयोग की सिफारिशों को लागू करे। इसे दूसरे शब्दों में भी व्यक्त किया जा सकता है, संविधान में यह नहीं बताया गया है कि आयोग की सिफारिशों के प्रति भारत सरकार बाध्य होगी और आयोग द्वारा की गई सिफारिश के आधार पर राज्यों द्वारा प्राप्त धन को लाभकारी मामलों में लगाने का उसे विधिक अधिकार होगा। यह बात संविधान में नहीं बताया गया है। इस संबंध में डॉक्टर पी वी राजा मन्ना, इस संबंध में डॉक्टर पी वी राजमन्ना चौथे वित्त आयोग के अध्यक्ष ने ठीक ही कहा है कि, क्या कहा है उन्होंने? चूँकि वित्त आयोग एक संवैधानिक निकाय है जो अर्ध न्यायिक कार्य करता है तथा इसकी सलाह को भारत सरकार तब तक मानने के लिए बाध्य नहीं है जब तक कि कोई बाध्यकारी कारण ना हो। भारत के संविधान में इस बात की परिकल्पना की गई है कि वित्त आयोग भारत में राजकोषीय संघवाद के संतुलन की भूमिका निभाएगा। भारत के संविधान में इस बात की परिकल्पना की गई है कि वित्त आयोग भारत में राजकोषीय संघवाद राजकोषीय संघवाद के संतुलन की भूमिका निभाएगा। यद्यपि पूर्ववर्ती योजना आयोग गैर संवैधानिक और गैर सांविधिक निकाय के प्रादुर्भाव के साथ केंद्र राज्य वित्तीय संबंधों में इसकी भूमिका में कमी आई है। चौथे वित्त आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर पी वी राजमन्नार ने संघीय राजकोषीय अंतरणों में पूर्ववर्ती योजना आयोग एवं वित्त आयोग के बीच कार्यों एवं उत्तरदायित्वों की अतिव्याप्ति को बताया है।
अब कुछ जीके वाली टाइप की बातें देखें तो पहला जो वित्त आयोग था वो गठित हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में और पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष थे केसी नियोगी और ये उन्नीस सौ बावन से लेकर के उन्नीस सौ सत्तावन तक कार्य किया था। तो पहला जो वित्त आयोग है वो केसी नियोगी अध्यक्ष थे, उन्नीस सौ इक्यावन में नियुक्त किया गया था और रिपोर्ट जमा करने का वर्ष उन्नीस सौ बावन था और रिपोर्ट के कार्यान्वयन का वर्ष उन्नीस सौ बावन से सत्तावन तक था। कुल मिला के पहला जो वित्त आयोग है उसके अध्यक्ष थे केसी नियोगी, दूसरे थे के संथानम, तीसरे के ए के चंदा, फिर डॉक्टर पी वी राजमन्नार, चौथे के थे Mahavir Tyagi, Brahmanand Reddy, J M Shelat, Y B Chavan, N K P Salve, K C Pant, A M Khusro, doctor C Rangarajan, doctor Vijay Kelkar, Y V Reddy. ये अनुच्छेद 280 में वित्त आयोग की बातें हैं, अनुच्छेद दो सौ इक्यासी में वित्त आयोग की अनुशंसाएँ बताई गई हैं। तो ये रहा इस वीडियो का डिस्कशन। Thank you.